साइबर ठगों के द्वारा फर्जी कॉल कर या बिजली विभाग में बिल पेंडिंग होने का फर्जी मैसेज कर लोगों को ठगने का प्रयास किया जा रहा है। यही नहीं, डिस्कॉम के अधिकारियों के पास भी इस तरह के फर्जी मैसेज लगातार आ रहे हैं। बहुत से लोग तो इन फर्जी मैसेज के झांसे में फंसकर इनका शिकार हो जाते हैं। भिवाड़ी में कई उपभोक्ताओं के मोबाइल पर इस तरह के फर्जी मैसेज आ चुके हैं। डिस्कॉम भिवाड़ी के एक्सीएन सतीश शर्मा के मोबाइल पर भी उनका बिजली का बिल पेंडिंग होने में उनका कनेक्शन काट देने का मैसेज आया है। इस पर एक्सीएन सतीश शर्मा ने लोगों को इस तरह के फर्जी मैसेज के चंगुल में नहीं आने की बात कही है। एक्सीएन सतीश शर्मा ने बताया कि डिस्कॉम कभी भी प्राइवेट नंबर से बिजली का कनेक्शन काटने का मैसेज नहीं भेजता है। डिस्कॉम के कस्टमर केयर नंबर से ही इस तरह के मैसेज भेजे जाते हैं। भिवाड़ी में कई लोगों ने इस तरह के मैसेज उनके मोबाइल पर आने की शिकायत की है, जिसमें सभी लोगों को अवेयर कर दिया जा रहा है। मैसेज के तहत कस्टमर को यह बताकर भयभीत किया जाता है कि आपका बिजली का कनेक्शन आज रात ही नौ बजे डिस्कनेक्ट कर दिया जाएगा। आप तुरंत मैसेज में दिए गए लिंक पर क्लिक करके अपना बिजली का बिल भरें। कस्टमर जैसे ही लिंक पर क्लिक करता है तो उसके अकाउंट नंबर से लिंक उसके मोबाइल नंबर के द्वारा उसके अकाउंट में रखी हुई पूरी राशि ठग के अकाउंट में चली जाती है। कस्टमर अपने आप को ठगा सा महसूस करता है। शिकायत करने के बाद भी कस्टमर की राशि रिकवरी नहीं हो पाती है, क्योंकि पुलिस जल्दी से इन बदमाशों का पता नहीं लगा पाती है।
कई तरह के साइबर ठगी से जुड़े हुए लोग बिजली संबंध को काटने का एक फर्जी मैसेज कई उपभोक्ताओं को भेज रहे हैं और उसमें वो ये सूचना देते हैं कि आपका बिजली संबंध आज रात नौ बजे काट दिया जाएगा और अन्यथा आप हमारे इस नंबर पर, वो एक नंबर उस मैसेज में डालते हैं, उस पर बात करने की या लिंक पर भेजने की बात करते हैं। आपके माध्यम से ये कहना चाहेंगे कि आमजन इस तरह के मैसेज के भ्रम में ना पड़ें। हम कभी भी ऐसा कोई मैसेज नहीं भेजते हैं। दूसरा, हमारा जो मैसेज जाता है वो हमारे मैसेज सेंटर से जी वी वी एन एल से जाता है, किसी मोबाइल नंबर से हमारा मैसेज नहीं जाता है।
तो जो नंबर आपके पास जो आया है उस नंबर को कभी आपने ट्राई किया कि इस नंबर पर बातचीत करने की कोशिश की?
हाँ, मैंने उस नंबर पर कोशिश की तो उससे कोई मेरा बातचीत हो नहीं पाई।
क्या आपके पास पर्सनल नंबर इस तरह का मैसेज आया है क्या?
ये मैसेज मेरे पास भी आया था अभी, और इससे पहले मेरे को किसी उपभोक्ता ने भेजा था और उसने चिंतित होते हुए पूछा था, साहब मेरा कनेक्शन क्यों काटा जा रहा है, मैंने तो दो दिन पहले ही बिल जमा कराया। तो मैंने जो भी समाचार पत्र है उनके माध्यम से भी उस समय आम जन के लिए एक अपील जारी की थी कि भाई इन इस तरह के जो ठगी करने वाले मैसेज हैं इनके झांसे में ना आए।